जैसे जैसे मेगा आक्षन नजदीक आता जा रहा है सभी टीमों की जिम्मेदारियां बढ़ती जा रही है अब मेगा आक्षन की चलते सभी टीमों के कप्तानों की जिम्मेदारियां भी काफी बढ़ चुकी है तेरह तारीक के बाद से अब सभी कप्तानों को अपनी अपनी कम पर कसनी पड़ेगी अब क्योंकि चुकि बात यह है कि जैसा कि सभी टीमों के खिलाड़ी सेलेक्ट हो जाएंगे उसके बाद से उनका प्रैक्टिस सेशन भी सुरू हो जाएगा और सभी टीमों के कप्तान अपनी टीम का आईपियल 2022 में अच्छा प्रदर्शन दिखाने के ल काली है दरदरसल बात यह है कि हमारी ाईपियल टीमों के दो कप्तान ऐसे हैं जिनको एक नई जिम्मेदारी संभालने पड़ेगी अब चुकि ये बात ऐसी है कि हम आपको बतानी के लिए भी बेहदुत सुख हैं तो दरसल बात ये है कि दो कप्तान ऐसे हैं जिनकी शादी के खबरें सामने आ रहे हैं ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि ये दोनों कप्तान जल्द ही श पहला नाम शामिल है वो है रिशब पंथ अब जैसा कि आप भी जानते हैं कि रिशब पंथ दिल्ली कैपिटल की कप्तान है उन्होंने अपनी कप्तानी में टीम के लिए अब तक 84 मैच में 2498 रन बनाये हैं रिशब पंथ की कप्तानी से उनके सभी फैंस काफी ज्यादा जिसका नाम है ईशा नेगी आपको बता दें कि ईशा नेगी देहरद उनकी रहने वाली है और वह एक इंटीरियर डिजाइनर है ऐसी खबरे आ रही हैं कि पंथ इस साल अपनी कथिद गर्फरिंट से जल्द ही शादी के बंधन में बन सकते हैं तो चलिए अब हम आपको बत जाते हैं इस लिस्ट में जो इसका नाम शामिल है वो दूसरे प्लेयर कौन है तो आपको बता दें केल राहूल को लखनोव टीम की कप्तादी के लिए चुन लिया गया है आपको यह भी बताना चाहेंगे कि इससे पहले केल राहूल पंजाब किंग्स के लिए खेला करते थ केल राहूल इस साल IPL 2022 में टीम लखनोव के लिए कप्तानी करती विन नजर आने वाले हैं आपको यह भी बता दें कि केल राहूल की भी शादी की खवरें काफी लंबे समय से आ रही हैं केल राहूल बॉलिवोड के दिगर जैक्टर सुनिल सेटी की बेटी आथिया सेटी को डेट कर रहे हैं लेकिन हम आपको यह भी बताना चाहेंगे कि सुनिल सेटी ने इस बात को पूरी तरही के से जूटा बताया है लेकिन इन सब के बावजूद फैंस यही उमीद कर रहे हैं कि केल राहूल जल्दी शादीर के बंधन में बंधने वाले हैं तो चलिए आपको ह कुमारे यह वीडियो कैसा लगा है और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना पसंद करेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताइए इसके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल कर दो